पूरे देश में माता के ज्छाकिया, डांडिया और गर्बे की रौनक है लेकिन क्या आप जानते हैं कि पडोसी देश पाकिस्तान के एक हिस्से में भी नवरात्री इसी धूमधां से मनाई जाती है दैनिकभास्क डाट कॉम आपको पहली बार पाकिस्तान से 51 शक्ति पीठु में से एक हिंगलाज माता के मुंदर की आत्रा पर ले जा रहा है पाकिस्तान की आर्थिक राजधानी करांची से 200 किलोमेटर दूर बलुचिस्तान में हिंगलाज मंदर है मानिता है कि यहां माता सती का सिर गिरा था सिर जिस किर्थर पहाडी से गिरा उसे आज हिंगलाज नाम से जाना जाता है और इस मंदिर को धर्ती पर माता का पहला स्थान भी कहा जाता है तक्रीबन दो लाग साल से यहां मौजूद इस मंदिर में जितनी आस्था हिंदूओं की है उतनी ही श्रद्धा मुस्लिम भी रखते हैं हिंगलाच पहुचना अमरनाथ यात्रा से ज्यादा कठिन माना जाता है रास्ते में हजार फीट उचे उचे पहाड दूर दूर तक फैला सुनसान रेगिस्तान जंगली जानवरों से भरे घने जंगल और डांकूं और आतंकियों का खौफ ये इस यात्रा में जाने वाले किसी भी शक्स के होसले पस्त करने के लिए काफी है कराची से हिंगलाज मंदिर की यात्रा में कुल 5 एहन पढ़ाव होते हैं यात्रा में पहला पढ़ाव चंद्रकूप है इसे मजज वाला मुखी भी कहा जाता है हिंगलाज जाने वाले श्रद्धालू इस 300 फुट उचे शिखर पर अगर बत्तिय और नारेयल चड़ाते हैं यहां वो चंद्रकूप के दर्शन करते हैं चंद्रकूप की भबूत लेने के बाद श्रद्धालू का अगला पड़ाव होता है अगोर नदी यहां डुप की लगाने के बाद ही श्रद्धालू अपनी यात्रा आगे बढ़ाते हैं तीसरे पड़ाव में भग 84 धाम पहुँचते हैं इसे 84 कुंड भी कहा जाता है इसे गुरू गोरकनात के शिश्यों ने बनवाए था हिंगलाज तीर थ्यात्रा का ये सबसे मुश्किल पड़ाव है यात्रा का चोधा पड़ाव है अलेल कुंड यहाँ पर यात्री हिंगलाज के दर्शन से पहले कुंड का पानी पीते हैं और पवित्र जल के तौर पर पानी अपने साथ ले जाते हैं यात्रा का आखरी पड़ाव है मंदर के सामने बनाए कुंड मानेता है कि मंदर में प्रवेश करने से पहले सनान करके अपने पाप धोने होते हैं और फिर पुराने कपड़े छोड़ कर नए कपड़े धारन करने होते हैं जहां हिंदू मंदिर को माता हिंगलाज देवी के नाम से पूछते हैं वही मुसलिम इसे नानी बीबी की हज, पीरगा और नानी मंदिर कहते हैं मुस्लिमों के इसे पीर्गा मानने से जुडातत थे कुशान राजवन्ष पर लिखी किताबों और ब्रिटिश गजट बुक में मिलता है राजवन्ष में बीबी नानी नाम की एक सूफी महिला थी जुसे व्रिधा वस्था में आखरी बार हिंगलाज की गुफाओं में देखा गया था मुस्लिम तभी से इस मंदिर को बीबी नानी की हज कहते रहे हैं हर साल नवरात्री में यहां सबसे ज़्यादा भीर होते हैं करीब 10 से 25 हजार भक्त रोज माता के दर्शन करने हिंगला जाते हैं इनमें पाकिस्तान बांगलादेश के अलावा अमेरिक और बिटिन से भी लोग जुटते हैं